हेलो दोस्तों, welcome to the channel Investofy. तो दोस्तों आज है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून और आज ही के दिन एक कंपनी है जिसका नाम है एनएलसी इंडिया लिमिटेड। उसके दोस्तों क्वार्टरली नंबर्स आ चुके हैं, तो इस वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे कि कंपनी ने कैसे नंबर शो किए हैं और कितने रुपए का डिविडेंड दिया है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें, जिससे हम जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाएं वो आप तक तुरंत पहुंचे। और दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक ब्रोकर का लिंक प्रोवाइड करवा दिया है, आप वहां से जाके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप, कंपनी का नाम है NLC India limited. ये पीडीएफ आज ही के दिन पब्लिश हुआ है, डेट है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून 2021 और रिजल्ट अभी जस्ट पब्लिश हुए हैं दोस्तों दो बज के पैंतालीस मिनट पे। तो मैं आपके लिए एकदम लेटेस्ट वीडियो ला रहा हूँ। तो चलिए हम नंबर्स की बात कर लेते हैं। पहले कंपनी ने कैसे नंबर शो किए हैं। आप भी दोस्तों वीडियो की क्वालिटी हाई करके देखिएगा, जिससे आपको नंबर्स एकदम क्लियरली दिखेंगे और अच्छे से समझ में भी आएगा। तो देख सकते हैं आप, ये कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और रुपीज़ इन करोड़ दिए हैं सारे नंबर्स। ये क्वार्टर फोर है इस बार का, ये क्वार्टर थ्री है दिसंबर एंड ये मार्च 2020 का क्वार्टर है और ये ईयर एंडेड पे दिया हुआ कंपैरिजन। तो हम सभी को आराम से कंपेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे नंबर शो की कंपनी ने। तो बात करते हैं हम लोग टोटल इनकम की। आप देख सकते हैं यहाँ पर रिवेन्यू भी दिया हुआ है ऊपर और फिर अदर इनकम। अगर आपको अलग अलग पढ़ना है तो आप वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं, बट दोस्त हम लोग सिर्फ टोटल इनकम की बात करेंगे जो दोनों को ऐड करके आती है। तो देखा जाए इस क्वार्टर में 3550 करोड़ की ओवरऑल इनकम करी है कंपनी ने, जो कि आप देख सकते हैं क्वार्टर फोर मार्च 2021 की है 3550 करोड़। देखा जाए दिसंबर वाले क्वार्टर में 2623 करोड़ की इनकम थी। एक बहुत अच्छा में जंप देखने को मिल रहा है, करीबन 800 से 900 करोड़ का अच्छी उछाल है कंपनी की ओवरऑल इनकम में। अगर मार्च 2020 की बात करें तब 3405 करोड़ का ओवरऑल इनकम थी कंपनी की। तो यहाँ पे भी हल्का सा एक अपसाइड मूव दिखा है, बट दोनों जगह देखा जाए कंपनी ने ग्रोथ ली है। अगर हम ओवरऑल की बात करें तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ बानवे करोड़ का ओवरऑल इनकम था कंपनी का फाइनेंशियल ईयर 2020 में, जो बढ़ चुका है इस बार थोड़ा बहुत और ग्यारह हज़ार सात सौ अंठानवे करोड़ पे आ चुका है। तो देख सकते हैं हम ईयरली बेसिस पे भी एक जंप है और क्वार्टरली बेसिस पे भी जंप है, बट क्यू थ्री से क्यू फोर में एक बहुत अच्छा बूम देखने को मिला दोस्तों। हमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दिखाई है। अगर हम एक्सपेंसेस की बात करें जो कि यहाँ पे मेंशन है, सत्ताईस सौ नौ करोड़ के एक्सपेंसेस हुए कंपनी को इस क्वार्टर में, जो कि प्रीवियस क्वार्टर में चौबीस सौ अड़तीस करोड़ के थे और मार्च 2020 में छब्बीस सौ छियासी करोड़ के थे। फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग देखेंगे हम तो नौ हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ के एक्सपेंसेस थे कंपनी के फाइनेंशियल ईयर 2020 में, जो बढ़ चुके हैं इस बार और निन्यानवे सौ छत्तीस करोड़ पे आ गए हैं। तो दोस्तों कंपनी की ये तो टोटल एक्सपेंसेस। अब हम लोग बात कर लेते हैं मेनली जिस चीज़ से हमें मतलब है प्रॉफिट फॉर द पीरियड की कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ आखिर इस बार। तो आप देख सकते हैं इस क्वार्टर में देखा जाए तो सात सौ छप्पन करोड़ तिरासी लाख का प्रॉफिट हुआ है कंपनी को। तो राउंड फिगर्स में बात करें हम तो सेवन फिफ्टी सिक्स करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने दर्ज किया, जो कि क्वार्टर फोर मार्च 2021 का है।
प्रीवियस क्वार्टर से एक बहुत बेहतरीन जंप देखने को मिली है हमें, क्योंकि दिसंबर वाले क्वार्टर में सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट जो कंपनी का था वो एक सौ तिरासी करोड़ का था। आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त उछाल दिखाई है कंपनी ने प्रॉफिट्स में। क्यू थ्री से क्यू फोर में एक बहुत बेहतरीन जंप देखने को मिल रहा है हमें। अगर हम बात करें मार्च 2020 की, तब कंपनी के जो प्रॉफिट्स थे वो चार सौ अंठानवे करोड़ के थे। तो यहाँ पे भी एक हमें अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो दोनों जगह ही कंपनी ने बहुत अच्छा दोस्तों कंपनी ने ग्रोथ दिखाया है, चाहे क्वार्टरली बेसिस की बात हो, चाहे क्वार्टर फोर से quarter four year on year basis की बात हो। अगर हम ओवरऑल देखेंगे तो चौदह सौ बानवे करोड़ के प्रॉफिट्स थे कंपनी के फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में, जो इस बार घट चुके हैं तेरह सौ पैंतालीस करोड़ रुपये आ चुके हैं। तो यहाँ पे हमें एक डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, सभी को उसका रीज़न पता है दोस्तों। क्वार्टर वन क्वार्टर टू के नंबर्स कोविड की वजह से इफेक्टेड थे, इस वजह से हमें ईयरली बेसिस पे प्रॉफिट्स कम देखने को मिल रहे हैं। बट अगर आप देखेंगे यहाँ पे बहुत बेहतरीन नतीजे शो किए कंपनी ने। क्यू थ्री से क्यू फोर में एक बहुत अच्छी उछाल है और क्यू फोर से क्यू फोर में भी एक ज़बरदस्त बूम देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल बात करी जाए, अगर आप कोविड की सिचुएशन साइड रख देंगे क्वार्टर वन क्वार्टर टू की, तो कंपनी ने रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे शो किए हैं इस बार। ईपीएस की अगर हम बात करें, जो कि आप देख सकते हैं बेसिक एंड डाइल्यूटेड इस क्वार्टर का 3.61 है, प्रीवियस में 0.81 था एंड मार्च 2020 में 3.35 था। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं तीनों जगह हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर में ईपीएस अच्छा बढ़ा है, बट यहाँ पे हमें थोड़ा सा अपसाइड मूव करता हुआ दिखा है। ईयरली बेसिस की बात करें तो 9.66 का ईपीएस 2020 में था, जो इस बार घट चुका है और 6.96 पे आ गया। तो यहाँ पे हमें एक डिक्लाइन देखने को मिल रहा है कंपनी की ईपीएस में, बट क्वार्टरली बेसिस पे कंपनी ने ग्रो किया है। तो दोस्तों ओवरऑल एक बात करी जाए, मेरे हिसाब से रिजल्ट्स कंपनी ने बहुत ही अच्छे शो किए हैं। रिजल्ट अभी मार्केट आवर्स में आए हैं, तो चलिए मार्केट की प्रक्रिया भी हम लोग देख लेते हैं कि मार्केट ने इसको कैसे परफॉर्म किया है। अभी मार्केट ओपन है, मैं एक बार डेटा रिफ्रेश कर लेता हूँ जिससे एकदम एग्जैक्ट प्राइस हमें पता चल जाएगा। तो आप देख सकते हैं गजब की तेज़ी है शेयर प्राइस में, चौंसठ रुपये चालीस पैसे का शेयर प्राइस चलता है इसका, टू पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट की तेज़ी है, वन पॉइंट सिक्स फाइव की। अगर हम डिविडेंड की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे आपको कंपनी इन्फॉर्मेशन दिख जाएगा। डिविडेंड पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं डेट आज की यहाँ पे दी हुई है 28 जून 2021 और यहाँ पे लिखा हुआ है recommended a final dividend of 1.50 per equity share. तो डेढ़ एक रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दिया है कंपनी ने। अगर आप शेयर प्राइस देखेंगे चौंसठ रुपये चलता है इसका, उस हिसाब से डिविडेंड कंपनी ने बहुत ही लाजवाब दिया है। आप देख सकते हैं डेट यहाँ पे 28 जून है और यहाँ पे डिविडेंड की बात की गई है कि recommended a final dividend of 1.50 per equity share. तो एक रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दिया है कंपनी ने ओवरऑल। अगर हम इसकी अभी की परफॉर्मेंस की बात करें तो आप देख सकते हैं ये दो बजे का डेटा है, तकरीबन 10 लाख से ज़्यादा शेयर्स अभी तक डीमैट में जा चुके हैं दोस्तों, सैंतालीस परसेंट से ज़्यादा की डिलीवरीज उठाई जा चुकी हैं। तो ओवरऑल दोस्तों हमारी ये छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैंने क्वार्टरली नंबर्स कवर किए इसके। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें और आप चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक और नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद एंड टेक केयर।